Hello everyone, this is Bilal from VideoWaliSarkar. और जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि एज सून एज मेरे चैनल पे 100 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होते हैं तो मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आ रहा हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ऑनलाइन आप भी किस तरह earn कर सकते हैं और अपने जो टाइम आप वेस्ट कर रहे हैं ऑनलाइन उसको आप किस तरह यूटिलाइज करते हुए कुछ पैसे कमा सकते हैं। तो मेरी इस वीडियो को देखते रहें और मैं आपको उन पांच tecniques के बारे में बताऊंगा जो कि नॉर्मली ऑनलाइन पैसे कमाने के लिए कोई भी बड़ी कंपनी हो या कोई छोटी कंपनी हो यूज़ करती है। वेल, ऑनलाइन 80% जो रेवेन्यू है वो आता है एडवर्टाइजमेंट से। ये एड्स होते हैं जो कि हर कंपनी को पैसे दे रहे होते हैं। अगर गूगल की बात की जाए तो वो भी एडवर्टाइजमेंट के थ्रू ही कमा रही है। अगर हम Facebook की बात करें तो वो भी एडवर्टाइजमेंट के थ्रू ही कमा रही है। इनफैक्ट ये यूट्यूब जिस पर मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मुझे भी जो अर्निंग आ रही है वो इस एडवर्टाइजमेंट के थ्रू ही आ रही है। अगर आप मेरी वीडियोस देखते हो तो उन वीडियोस के ऊपर कुछ एड्स आ रहे होते हैं। उन ऐड के ऊपर जब आप क्लिक करते हैं तो मुझे कुछ अर्निंग होती है और वो एड्स डिफरेंट कंपनीज के होते हैं और वो इसलिए पे कर रही होती हैं क्योंकि वो अपनी किसी प्रोडक्ट को एडवर्टाइज करना चाह रही होती हैं। अब जितने ज़्यादा मेरे यूट्यूब के व्यूज़ होंगे या सब्सक्राइबर्स होंगे उतना ज़्यादा चांसेस होंगे कि लोग ऐड पे क्लिक करें। सिमिलरली एडवर्टाइजमेंट सिर्फ यूट्यूब तक ही नहीं होती, डिफरेंट वेबसाइट्स हैं जो कि एडवर्टाइजमेंट प्रोवाइड करती हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप Facebook की बात करें, अगर आपके पास Facebook का एक पेज है जिस पे आपकी काफ़ी ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग है, आपके काफ़ी ज़्यादा फैंस हैं, तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं कि आप किसी कंपनी को कह सकते हैं, अगर फॉर एग्जांपल आपका पेज है गाड़ियों के हवाले से, आप उस पर गाड़ियों की स्पेसिफिकेशन पोस्ट करते हैं, तो आप किसी कंपनी को कह सकते हैं जो कि गाड़ियां बेचती हो या गाड़ियों के पार्ट्स बेचती हो कि हम आपके ऐड लगाएंगे और आप हर ऐड लगने पे हमें इतने पैसे प्रोवाइड करेंगे। सो एडवर्टाइजमेंट तो एक ऐसा तरीका है जिसके लिए आपको ऑडियंस की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। यानी कि आप डायरेक्टली अगर आप आज अगर कोशिश करें तो आप एडवर्टाइजमेंट से डायरेक्टली पैसे नहीं कमा सकते। इसके लिए आपको कुछ टाइम देना पड़ेगा, कंटेंट रेगुलरली अपलोड करना पड़ेगा, वो बेशक Facebook पे हो, यूट्यूब पे हो। इनफैक्ट अगर आप अपनी वेबसाइट भी बना लेते हैं और उस पर एडवर्टाइजमेंट लगाना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी आपको वेबसाइट को कुछ टाइम चलाना पड़ेगा और उसके व्यूअर्स बढ़ाने पड़ेंगे, वो लोग बनाने पड़ेंगे जो कि आपकी वेबसाइट को रेगुलरली देखें, ताकि आप इस एडवर्टाइजमेंट के थ्रू कुछ कमा सकें। इसके अलावा जो सेकंड मोस्ट यूज्ड वे है वो है अफिलिएट मार्केटिंग। अब अफिलिएट मार्केटिंग क्या होती है? ये एक ऐसी टर्म है जो कि काफ़ी ख़तरनाक लगती है, लेकिन हम ये रेगुलर लाइफ में रोज़ कर रहे होते हैं। ये होती है कि आप अपने ऑडियंस को कहते हैं कि आप कोई प्रोडक्ट ख़रीद लें। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको कोई मोबाइल की वीडियो बनाता हूँ, मैं नोट 5 के बारे में वीडियो बनाता हूँ, उसका रिव्यू देता हूँ, तो मैं उसके नीचे आपको एक लिंक दे दूं कि अगर आपने नोट 5 बाय करना है, मोबाइल आपने ये वाला बाय करना है, तो आप इस साइट से बाय कर लें और वो साइट क्या करेगी कि मुझे कुछ कमीशन प्रोवाइड कर देगी। फॉर एग्जांपल आपने एक फ़ोन बाय किया तो वो साइट मुझे कहेगी कि हम अपने प्रॉफिट में से आपको 10% दे देंगे हर फ़ोन के ऊपर। तो अगर 10 फ़ोन बिकेंगे तो मुझे तो एक फ़ोन के बराबर प्रॉफिट बैठे-बैठे मिल जाएगा।
अफिलिएट मार्केटिंग काफ़ी मुश्किल लगती है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा यूज़ होती है और Facebook में स्पेशली ये काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रही होती है। आपने बहुत से पेजेस देखे होंगे, लोकल पेजेस और इंटरनेशनल पेजेस, जो कि डिफरेंट चीज़ें पोस्ट कर रहे होते हैं जिन, जिनको आप ख़रीद सकते हैं इजीली। तो वो भी एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू ही पोस्ट कर रहे होते हैं और उनने जो सेलर होता है उससे बात की होती है कि हर प्रोडक्ट के बिकने पे हम एक पर्टिकुलर अमाउंट आपसे लेंगे। तीसरा जो वे है, और ये वो वे है जो हर बंदा इस्तेमाल कर सकता है, बेशक उसके पास इंटरनेट के स्किल्स हैं या नहीं, वो है fiverr का वे। fiverr एक वेबसाइट है जो कि आपको पैसे पे करती है। वहाँ पे लोग आते हैं जिनने कोई काम कराना होगा। फॉर एग्जांपल, किसी बंदे ने अगर अपनी वेबसाइट के लिए लोगो डिज़ाइनिंग करवानी है तो वो क्या करेगा, वो fiverr पे पोस्ट कर देगा कि I need a person जो कि मेरा लोगो डिज़ाइन कर सके। और fiverr क्या करेगा कि वो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी कि अगर आप लोगो डिज़ाइन कर सकते हैं तो आप इस बंदे का लोगो डिज़ाइन कर दें और वो बंदा आपको पैसे पे कर देगा। और fiverr क्या करेगा, जो पैसे उसके पास आएंगे उनमें से थोड़ी सी कमीशन अपनी काटेगा और बाकी पैसे आपको प्रोवाइड कर देगा। अब fiverr का एक और रूल है कि इसमें जो मिनिमम पेमेंट है वो पाँच dollar की होती है, और अगर आप pakistan में हैं तो पाँच dollar का मतलब है पाँच सौ रुपये। और आप जैसे जैसे इसमें एड ऑन्स ऐड कर सकते हैं, अगर हम लोगों की ही मिसाल लें तो आप लोगों को इंक्रीज़ कर सकते हैं। आप कह सकते हैं कि मैं आपका लोगो बना दूंगा और मैं उसके साथ लोगों को तीन चार फॉर्मेट्स के अंदर भी कर दूंगा, या आप कह सकते हैं कि मैं आपका लोगो बना भी दूंगा और मैं आपका लोगो अपलोड भी कर दूंगा। डिफरेंट टाइप के एड ऑन्स हो सकते हैं और उन एड ऑन्स के हिसाब से जो पेमेंट है वो बढ़ती चली जाती है। आप हर दफ़ा फाइव dollar ऐड कर रहे होते हैं। इसके अलावा फ्रीलांसिंग है। अब मैंने fiverr को और फ्रीलांसिंग को इसलिए सेपरेट किया है क्योंकि fiverr के ऊपर आप कुछ ऐसे काम भी आसानी से कर सकते हैं जो कि नॉर्मली आपको फ्रीलांसिंग वाली वेबसाइट प्रोवाइड नहीं करती। और fiverr के ऊपर आप ऐसे काम भी कर सकते हैं जिनमें टेक्निकल स्किल्स इन्वॉल्व नहीं होते। फॉर एग्जांपल, आप कह सकते हैं कि मैं आपको एक आर्ट डिज़ाइन बना के दे देता हूँ, मैं आपकी स्केच बना के दे दूंगा, उस पर भी आपको पैसे मिल सकते हैं। आप कह सकते हैं कि मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा, आप उस पर भी आपको पैसे मिल सकते हैं। आप ये तक कह सकते हैं कि मैं आपके लिए शादी के जो कार्ड्स हैं वो किसी को प्रोवाइड कर दूंगा, उस पर भी आपको पैसे मिल सकते हैं। fiverr के ऊपर मैंने ये भी ऐड देखा है कि लोग जो शादी की लिस्ट होती है, मैरिज लिस्ट, वो उसको कॉल कर रही है, एक एक बंदे को कॉल करके शादी में इनवाइट करने के भी पैसे ले रहे होते हैं। तो fiverr और फ्रीलांसिंग में बेसिक फ़र्क ये है कि fiverr के ऊपर टेक्निकल स्किल्स लाजमी नहीं है। आप टेक्निकल स्किल्स हो तो आप टेक्निकल स्किल्स वाले काम कर सकते हैं, लेकिन fiverr के ऊपर टेक्निकल स्किल्स लाजमी नहीं है। अब बात करते हैं फ्रीलांसिंग की। फ्रीलांसिंग की जो top of the line site है वो है फ्रीलांसर डॉट कॉम। और यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि लोगों ने डिफरेंट टास्क पोस्ट किए होते हैं। फॉर एग्जांपल, किसी ने पोस्ट किया होगा, एक सॉफ्टवेयर पोस्ट किया होगा जो कि कंप्लीट नहीं होगा, और उसने कहा होगा कि ये सॉफ्टवेयर मुझे जो बंदा कंप्लीट कर देगा मैं उसको इतने पैसे पे कर दूंगा। किसी ने कहा होता है कि मुझे एक्सेल की शीट्स हैं इनको किसी और सॉफ्टवेयर में कन्वर्ट करना है, या मेरे पास डेटा है, आपने इसको एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल अगर आपने उसमें देखा हो तो उसके खाते में ट्रांसफ़र करना है, तो इस तरह के डिफरेंट टास्क होते हैं जिनको आप करते हुए फ्रीलांसर से कमा सकते हैं। fiverr और फ्रीलांसिंग जो दोनों साइट्स हैं ये वर्क करती हैं रेटिंग क्राइटेरिया के ऊपर। इसका मतलब यह है कि जब आप एक काम करेंगे तो जिस बंदे के लिए आप काम कर रहे हैं वो आपको एक रेटिंग प्रोवाइड करेगा, और अगर आपकी रेटिंग अच्छी है तो आपका जो गिग है वो हमेशा टॉप पे शो हो रहा होगा और आपको ज़्यादा यूजर्स मिल रहे होंगे, ज़्यादा बायर्स होंगे आपके काम के लिए। और अगर आपको रेटिंग लो मिलती है तो आपका गिग इतना नीचे शो हो रहा होगा कि आपको कोई बंदा बाय करेगा ही नहीं। इसके अलावा जो फिफ्थ वे है और वो है क्रिप्टो करेंसी का। ये एक डिफ़िकल्ट वे है, कॉम्प्लेक्स वे है और मैं हर बंदे को ये रिकमेंड भी नहीं कर रहा, लेकिन इसमें भी काफ़ी ज़्यादा अर्निंग है। आप क्रिप्टो करेंसी के थ्रू काफ़ी ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं और इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती, लेकिन ये एक कॉम्प्लेक्स वे है और हर बंदे को इसकी समझ नहीं आती। क्रिप्टो करेंसी के ऊपर मैंने बिटकॉइन की जो स्पेशली क्रिप्टो करेंसी है उसके लिए एक सेपरेट वीडियो सीरीज पहले से बनाई रखी है, तो आप उसको देख सकते हैं और आपको पता लग जाएगा कि बिटकॉइंस क्या होते हैं, क्रिप्टो करेंसी क्या होती है और उससे आप पैसे किस तरह कमा सकते हैं घर बैठ के। वो बेसिकली आपके कंप्यूटर को हमेशा चला के आपको रखना पड़ता है और उसमें कुछ प्रोसेसिंग होती है जिससे आपको पैसे मिल रहे होते हैं। फ्रेंड्स, ये थी मेरी वो पांच टेक्निक्स जिनको यूज़ करते हुए आप पैसे कमा सकते हैं। अब अगर आप चाहते हैं कि मैं इन टेक्निक्स के बारे में भी सेपरेट वीडियोस बनाऊं और मैं इन टेक्निक्स को सेपरेट सेपरेट एक्सप्लेन करूं, तो आप नीचे वीडियो में अपना नाम कमेंट करें और उसके साथ उस टेक्निक का नाम कमेंट करें जो कि आप चाहते हैं कि मैं एक्सप्लेन करूं, और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और जब ये वीडियो 700 व्यूज़ हासिल कर लेगी और जिस कमेंट्स में जिस चीज़ के बारे में ज़्यादा बोला गया होगा मैं उसके बारे में वीडियो बना दूंगा। तो तब तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि जैसे ही मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा, आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब किया होगा तो आपको वो वीडियो सबसे पहले शो हो जाएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है और आपको लगा है कि इससे आपको कुछ फ़ायदा हुआ है तो वीडियो लाइक करें, मुझे इससे बहुत अप्रिसिएशन मिलती है। अगर नहीं समझ आई है, आपको कुछ मसला है तो आप नीचे कमेंट में मुझे बता सकते हैं, मैं अगली दफ़ा उस चीज़ को अवॉइड करने की कोशिश करूँगा। इसके अलावा आप मुझे मेरे Facebook पेज पे कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपके पास कोई नया आइडिया है या आप कोई चीज़ पूछना चाहते हैं अपार्ट फ्रॉम this video, आप किसी भी चीज़ के बारे में कंप्यूटर के रिलेटेड मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे Facebook पेज पे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरी नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।